एथेनॉल के विषय में बहुत सारी बातें जान लेने के बाद आइए अब हम एक दूसरे महत्वपूर्ण कार्बनिक पदार्थ एथेनॉइक अम्ल के विषय में जानते हैं, जिसे हम सामान्य तौर पर एसिटिक अम्ल कहते हैं। आपने अम्ल क्षार और अम्ल क्षारक और लवण वाले अध्याय में बहुत सारे खाद्य पदार्थों यानी कि फल और सब्जियों में पाए जाने वाले अम्लों के विषय में जाना है। जैसे कि आपने जाना टमाटर में ऑक्सैलिक एसिड होता है, जितने भी नींबू संतरे जैसे फल होते हैं उनमें सिट्रिक एसिड पाया जाता है, दूध में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। और आपने ये भी देखा था कि जो चींटी या मधुमक्खी जब हमारे काटती हैं तो वहाँ पर वो एक फार्मिक अम्ल छोड़ती हैं, जिसकी वजह से हमें जलन होती है। ये सारे प्रकार के जो अम्ल हैं ये इन्हीं कार्बोक्सिलिक अम्लों के उदाहरण हैं, जिनमें कि कार्बोक्सिलिक समूह क्रियात्मक समूह के रूप में पाया जाता है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे एसिटिक अम्ल की, जिसका 3 से 4% विलयन सिरका कहलाता है और इस सिरके का उपयोग हम दैनिक जीवन में अचार, सॉस, चटनी आदि में बहुतायत से करते हैं। आइए जानते हैं एथेनॉइक अम्ल के भौतिक गुणों को। एथेनॉइक अम्ल चूंकि अम्ल है और इसकी प्रकृति अम्लीय होती है। यदि हम इसकी अवस्था की बात करें तो सामान्य ताप पर तो यह द्रव अवस्था में होता है, लेकिन इसका गलनांक काफ़ी कम है। यह केवल 290 केल्विन यानी कि 17 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और इसीलिए जैसे ही शीत का शीतल होता है या ठंड का समय होता है तो उस समय में यह ठोस रूप धारण कर लेता है और चूंकि यह शुद्ध 100% प्योर होता है इसे ग्लेशियल एसिटिक एसिड कहते हैं। एसिटिक एसिड का क्वथनांक 118 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। ये अम्लीय प्रकृति के होते हैं, लेकिन इनकी जो अम्लीयता है वह खनिज अम्लों की तुलना में काफ़ी कम होती है। खनिज अम्ल जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल आदि। इसकी पहचान हम लिटमस के द्वारा भी कह सकते हैं और पीएच पेपर के द्वारा इनकी अम्लता की तुलना खनिज अम्लों से भी हम कर सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि एथेनॉइक अम्ल का औद्योगिक तौर पर उत्पादन किस तरह से किया जाता है। क्योंकि ये भी बहुत अधिक मात्रा में उपयोग होने वाला कार्बनिक यौगिक है, इसलिए इसका उत्पादन भी बड़े पैमाने पर होता है और इसका उत्पादन एथेनॉल के ऑक्सीकरण के द्वारा ही किया जाता है। और इस विधि में एक जीवाणु जिसका नाम होता है माइकोडर्मा एसिटी, इसका उपयोग करते हैं और एथेनॉल के ऑक्सीकरण के द्वारा एथेनॉइक अम्ल प्राप्त किया जाता है। और इस किण्वन विधि या फर्मेंटेशन विधि को हम शीघ्र सिरका विधि कहते हैं। तो आइए देखते हैं इसमें शीघ्र सिरका विधि के द्वारा एसिटिक अम्ल का निर्माण किस प्रकार से किया जाता है। इसके लिए देख सकते हैं आप, एक बाल्टी नुमा पात्र होता है।
पहले ये जर्मन में सबसे पहले बनाया गया था और वहाँ पर लकड़ी के पात्रों का उपयोग किया जाता है। वैसे अन्य धातु पात्रों का उपयोग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बाल्टी नुमा एक पात्र होता है जिसमें ऊपर और नीचे दो छिद्र युक्त प्लेटें लगी होती हैं जो इस पूरे चैम्बर को, इसके अंदर के चैम्बर को तीन भागों में विभक्त कर देती हैं। मध्य वाले भाग में आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ छिद्र होते हैं जिससे यहाँ पर वायु का प्रवाह हो सके। इसमें सबसे पहले हम इसका जो मध्य भाग है उसके मध्य भाग में हम लकड़ी की छीलन को पुराने सिरके से भिगाकर इसमें भर दिया जाता है और इसके निचले वाले भाग में आप देख रहे हैं जो नीचे वाला चेंबर होता है वह खाली होता है, जहां पर जो शीघ्र सिरका विधि से सिरका तैयार होता है वह नीचे एकत्रित होता है, जहां पर एक आउटलेट बना हुआ है, इस आउटलेट के द्वारा इसे बाहर निकाल लिया जाता है। तो सबसे पहले इसके मध्य भाग में लकड़ी की छीलन को पुराने सिरके से भिगाकर रख दिया जाता है। पुराने सिरके का उपयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि पुराने सिरके में जो जीवाणु है माइकोडर्मा एसिटी, उसकी मात्रा पाई जाती है। साथ ही साथ इसमें कुछ मात्रा में अमोनियम सल्फेट मिला दिया जाता है जो कि जीवाणु के वृद्धि में सहायक होता है। इसके पश्चात इसमें ऊपर से 10% एथेनॉल का विलयन प्रवाहित किया जाता है। धीरे-धीरे जब एथेनॉल का विलयन मध्य क्षेत्र में पहुंचता है तो वहां पर वायु की उपस्थिति में माइकोडर्मा एसिटी की क्रिया के द्वारा यह एथेनॉल एथेनोइक अम्ल में परिवर्तित होता जाता है और इस तरह से सबसे निचले वाले भाग में यह एकत्रित होता है। लेकिन इस तरह से जो एसिटिक अम्ल एकत्रित हुआ है उसकी सांद्रता बहुत ही कम होती है, केवल 3 से 4% होती है और इसीलिए हम इसे सिरका कहते हैं। और इस तरह से जो तनु एसिटिक अम्ल है जब हम इसे प्राप्त कर लेते हैं तो चूंकि ये काफ़ी तनु है, इसमें सिरका एसिटिक अम्ल की मात्रा काफ़ी कम होती है, तो इसे आसवन विधि के द्वारा सांद्रित किया जाता है और इस तरह से जब यह 100% प्योर हो जाता है उसे हम ग्लेशियल एसिटिक एसिड कहते हैं। तो इस तरह से शुद्ध ग्लेशियल एसिटिक का निर्माण किया जाता है। आइए अब हम एसिटिक अम्ल के रासायनिक गुणों को जानते हैं। जैसे कि मैंने बताया एसिटिक अम्ल अम्लीय प्रकृति के होते हैं और ये साथ ही साथ जल में विलेय होते हैं। लेकिन जैसे जैसे इनके अणुभार बढ़ते जाते हैं, जिन्हें हम ये इनकी जल में विलेयता कम होती जाती है। जैसे कि उदाहरण के लिए स्टीयरिक अम्ल, जिसमें कि जिसका सूत्र होता है C seventeen S thirty five C O O H, यानी कि इसमें सत्रह कार्बन की लंबी श्रृंखला होती है और जिसमें साथ ही साथ एक कार्बनिक सम, कार्बोक्सिलिक समूह उपस्थित होता है। तो ऐसे अधिक अणुभार वाले कार्बोक्सिलिक अम्ल होते हैं जिन्हें हम वसी अम्ल कहते हैं। वसी अम्ल इसलिए कहा जाता है क्योंकि सबसे पहले इनकी पहचान या वस, वसा में की गई थी और इसीलिए ये जो उच्च वसी अम्ल होते हैं उनकी जल में विलेयता धीरे-धीरे कम होती जाती है। अब आइए जानते हैं हम इनके, इनकी क्रियाएं किस किस प्रकार से होती हैं। तो जैसे कि मैंने बताया ये अम्लीय प्रकृति के होते हैं और इसीलिए ये क्षारकों के साथ क्रिया करके लवण बनाते हैं। तो इनकी पहली क्रिया है लवण बनाना। जब भी एथेनॉइक अम्ल को की क्रिया किसी क्षारक जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराई जाती है तो ये लवण और जल बनाते हैं। जैसे कि एथेनॉइक अम्ल की क्रिया जब हम सोडियम हाइड्रोक्साइड से करेंगे तो हमें सोडियम एसीटेट लवण प्राप्त होगा और साथ ही साथ मिलेगा जल। इसी तरह से यदि हम इसकी क्रिया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से कराएंगे तो वहां पर हमें कैल्शियम एसीटेट मिलेगा और जल मिलेगा। इसी तरह से हम इसकी क्रिया यदि सोडियम कार्बोनेट या फिर सोडियम हाइड्रोजन से कार्बोनेट से कराते हैं तो वहां पर भी हमें सोडियम एसीटेट मिलते हैं, जल बनता है, लेकिन इसमें बहुत अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर निकलती है। और ये इस विधि का उपयोग हम एथेनॉइक अम्ल की पहचान करने के लिए भी करते हैं। जैसे ही एथेनॉइक अम्ल में सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट की कुछ मात्रा या सोडियम कार्बोनेट की मात्रा डाली जाती है, तेजी के साथ बुलबुले निकलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस के, जिससे पता चल जाता है कि दिया गया जो द्रव है वह एथेनॉइक अम्ल है। इस अभिक्रिया का उपयोग कई बार बच्चे वोल्केनो या ज्वालामुखी के प्रदर्शन के लिए मॉडल बनाने के लिए भी करते हैं। इसके लिए ज्वालामुखी या पहाड़ जैसे बना लिया जाता है, मॉडल बना लिया जाता है और उसके अंदर हम एक छोटे से पात्र में सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट रख लेते हैं। अब जैसे ही इसमें सिरका विनेगर डाला जाता है, तेजी के साथ झाग के साथ अंदर के पदार्थ बाहर आते हैं और ऐसा लगता है जैसे ज्वालामुखी का फूट गया है और पदार्थ बाहर निकल रहा है। इसके लिए हम यहाँ पर कुछ कलर का उपयोग भी कर सकते हैं। इसके बाद है एथेनॉइक अम्ल की धातु के साथ क्रिया। जैसे कि हम जानते हैं कि अम्ल की जब धातु के साथ क्रिया होती है तो लवण बनते हैं और हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है। तो ठीक इसी तरह जब एथेनॉइक अम्ल की क्रिया हम धातु जैसे सक्रिय धातु सोडियम के साथ कराते हैं या हम एथेनॉइक अम्ल में यदि सोडियम का छोटा सा टुकड़ा डालते हैं तो वहाँ पर इनके बीच क्रिया होती है और यहाँ पर बनता है सोडियम एसीटेट और साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस बाहर निकलती है।
अब जानते हैं एथेनॉइक अम्ल के उपयोग। तो जैसे कि मैंने बताया कि दैनिक जीवन में बहुत सारे सॉस, अचार, चटनी में परि यहाँ पर अम्लता देने के लिए, अम्लीय बनाने के लिए या फिर परिरक्षक के तौर पर एथेनोइक अम्ल का उपयोग किया जाता है, जिसमें हम एथेनोइक अम्ल के तीन से चार प्रतिशत विलयन, जिसे हम सिरका कहते हैं, उसका उपयोग करते हैं। इसके अलावा एथेनोइक अम्ल की एक और महत्वपूर्ण अभिक्रिया है एस्टरीकरण, जिसके फलस्वरूप हमें एस्टर प्राप्त होते हैं। जब हम इसकी क्रिया एथेनॉल के साथ कराते हैं सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में, तो दोनों के बीच अभिक्रिया होती है और एस्टर बनते हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि जब हम एथेनोइक अम्ल, जिसका सूत्र है C H three C O O H, जब इसकी क्रिया हम ethanol C H three C H two O H के साथ कराते हैं सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में, तो यहाँ पर इनके बीच क्रिया होती है और हमें यहाँ पर एस्टर प्राप्त होता है, जिसे हम एथिल एथेनोएट कहते हैं। और इस तरह से ये जो एस्टर बनते हैं वो काफ़ी भीनी खुशबू वाले होते हैं और इस प्रकार के जो एस्टर हैं उनका उपयोग बहुत सारे जैम, जेली या फिर आइसक्रीम में फ्लेवर देने के लिए किया जाता है। इसके अलावा जो भिन्न-भिन्न खुशबू वाले परफ्यूम होते हैं उनमें भी इनका उपयोग किया जाता है। तो आइए हम भी एथेनॉइक अम्ल और एथेनॉल की क्रिया के द्वारा एस्टर बनाते हैं। अरे वाह, इतनी सारी कैंडी, वो भी अलग-अलग खुशबू और स्वाद वाली। आपको भी बहुत पसंद है ना? मुझे भी बहुत पसंद है। अच्छा बच्चों, आपको पता है ये जो अलग-अलग खुशबू और स्वाद वाली कैंडी होती हैं, ज़रूरी नहीं है कि इसमें असली फलों की वजह से हो। बच्चों, इनमें अलग-अलग प्रकार के खुशबू और स्वाद लाने के लिए कुछ रासायनिक पदार्थों का उपयोग किया जाता है, जिन्हें हम एस्टर कहते हैं। बच्चों, ये एस्टर कार्बोक्सिलिक अम्लों की सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में अल्कोहलों से क्रिया के द्वारा बनते हैं, जिसका रासायनिक समीकरण आपके सामने है। तो चलो आज हम इसी प्रकार का एक एस्टर बनाते हैं। इसके लिए हमें कुछ रासायनिक पदार्थों की आवश्यकता होगी। इसके लिए हमने लिया है ethanoic acid, alcohol, ethyl alcohol, साथ ही हमें चाहिए सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल और हमें चाहिए सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का जलीय विलयन। अब हम क्या करेंगे, इस एथेनोइक अम्ल में सबसे पहले कुछ बूंद सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड के डाल देंगे। ये डाल दी हमने। अब इसके बाद इस विलयन को हम अल्कोहल के विलयन में मिला देते हैं। ये अब बच्चों, इसे हमें लगभग 60 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करना है। इसके लिए मैंने इस बीकर में पहले से ही पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। अब मैं इसे इसके अंदर गर्म करने के लिए रख देती हूँ। ये धीरे-धीरे गर्म होगा। बच्चों, जैसे ही ये 60 डिग्री सेल्सियस तक गर्म हो जाएगा, इसके बाद हम इसे इस सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के विलयन में उलेट देंगे। बच्चों, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट इसलिए उपयोग करते हैं क्योंकि यहाँ पर जो एस्टरीकरण की अभिक्रिया होगी उसके बाद हो सकता है कुछ मात्रा में एथेनोइक अम्ल शेष बचे, तो उसका उपयोग करने के लिए हम इसको इसमें डालते हैं, जिससे एथेनोइक अम्ल इस सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से क्रिया कर लेता है। देखिए, हमारा विलयन लगभग तैयार हो गया है। चलिए, अब हम इसे बिल्कुल सावधानी पूर्वक इस सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के विलयन में डालते हैं। देखिए, एथेनोइक अम्ल और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के बीच क्रिया हो रही है और आपको कार्बन डाइऑक्साइड निकलती हुई दिखाई दे रही है। जब पूरी कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगी, हम्म, अब हम देखते हैं, हम्म, बिल्कुल खट्टी मीठी फलों जैसी खुशबू आ रही है, बिल्कुल नाशपाती की तरह। क्योंकि बच्चों, जब एथिल अल्कोहल और एथेनॉइक अम्ल की क्रिया होती है तो जो एस्टर बनता है उसकी खुशबू और स्वाद नाशपाती की तरह होती है।
आइए अब हम जानते हैं एथेनोइक अम्ल के उपयोग। तो जैसे कि आपने यहाँ पर देखा कि इनसे एस्टर प्राप्त होते हैं और एस्टर का उपयोग फ्लेवर और फ्रेगरेंस देने के लिए किया जाता है। तो विभिन्न परफ्यूम्स या फिर आइसक्रीम, खाद्य पदार्थों को फ्लेवर देने के लिए इनका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जैसे कि मैंने बताया कि एथेनोइक अम्ल का जो 3 से 4 प्रतिशत विलयन है, जो सिरका कहलाता है, उसका उपयोग अचार, चटनी, सॉस आदि के परिरक्षण के तौर पर किया जाता है। इसके अलावा और भी कार्बोक्सिलिक अम्ल होते हैं, जैसे कि सिट्रिक अम्ल है, टार्ट्रिक अम्ल है, लैक्टिक अम्ल है। ये हाइड्रोक्सी अम्ल भी कहे जाते हैं क्योंकि इनमें कार्बोक्सिलिक समूह के साथ-साथ हाइड्रोक्सिल समूह भी उपस्थित होते हैं और इनका उपयोग परिरक्षक के तौर पर खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए किया जाता है। अब बात आती है, यदि हमें दो परखनलियों में एथेनॉल और एथेनोइक अम्ल दे दिया जाए तो हम इसकी पहचान कैसे करेंगे, क्योंकि यदि देखें, देखा जाए तो ये सामान्य तौर पर रंगहीन होते हैं, लेकिन इनकी पहचान हम इनकी गंध से कर सकते हैं, क्योंकि जो एसिटिक अम्ल होता है वह काफ़ी तीक्ष्ण गंध वाले होते हैं, जबकि एथेनॉल में तीक्ष्ण गंध नहीं होती है। दूसरी, जैसे हमने देखा कि जब हम इसकी सोडियम कार्बोनेट के साथ क्रिया कराते हैं तो उस क्रिया का उपयोग भी हम इनकी पहचान के लिए कर सकते हैं। जब हम एथेनोइक अम्ल में सोडियम कार्बोनेट की थोड़ी मात्रा डालते हैं तो तेजी के साथ बुलबुले निकलते हैं जो कि कार्बन डाइऑक्साइड के होते हैं, जबकि जब हम एथेनॉल में सोडियम कार्बोनेट की मात्रा डालते हैं तो बहुत कम बुलबुले निकलते हैं। तो इस तरह से इस क्रिया विधि के द्वारा हम एथेनॉल और एथेनोइक अम्ल की में अंतर कर सकते हैं। इसके अलावा हम लिटमस परीक्षण के द्वारा भी इनकी पहचान कर सकते हैं। अध्याय के प्रारंभ में हमने देखा कि कार्बन परमाणुओं में दूसरे कार्बन परमाणुओं से संयुक्त होकर लंबी श्रृंखला बनाने की क्षमता पाई जाती है और यही कारण है कि इनके यौगिकों की संख्या बहुत अधिक होती है। इसी तरह से कार्बन के छोटे अणुओं में आपस में संयुक्त होकर आपस में जुड़कर बड़े अणुओं का निर्माण करने की भी योग्यता या गुण पाया जाता है। इस क्रिया को हम बहुलीकरण या पॉलीमराइजेशन कहते हैं। इसमें जो छोटे अणु होते हैं उन्हें हम एकलक या मोनोमर कहते हैं और जो लंबी श्रृंखला वाले, जो अणुओं की लंबी श्रृंखला होती है उन्हें हम बहुलक या पॉलीमर कहते हैं।
जैसे कि आप दैनिक जीवन में बहुत सारे प्राकृतिक और संश्लेषित यानी कि कृत्रिम पॉलीमर्स का उपयोग, बहुलकों का उपयोग करते हैं। जैसे कि आप कैरी बैग के रूप में पॉलीथीन का उपयोग करते हैं, तो यह भी इथिलीन नामक छोटे अणु का पॉलीमर है, बहुलक है, और इसीलिए इसके नाम के पहले पॉलीइथिलीन रखा जाता है। तो पॉली शब्द लगा देने से इसे हम पॉलीमर के रूप में, बहुलक के रूप में दर्शाते हैं। इसी तरह से बहुत सारे दैनिक जीवन में जो हम यूज़ करते हैं, जैसे कि ऊन है, रेशम है, ये भी एक प्रकार के प्राकृतिक बहुलक हैं। तो आइए हम जानते हैं इन बहुलकों के विषय में। सबसे पहले हम बहुलकों को वर्गीकरण करते हैं। सामान्य तौर पर जैसे कि मैंने बताया कि बहुलक हमें दो प्रकार से प्राप्त होते हैं। एक तो प्राकृतिक बहुलक, नेचुरल पॉलीमर्स, जो कि प्रकृति में जंतु तथा पौधों से मिलते हैं, तथा दूसरे प्रकार के पॉलीमर्स संश्लेषित पॉलीमर्स या कृत्रिम पॉलीमर्स होते हैं, जिनका निर्माण मनुष्य के द्वारा किया जाता है। तो दो वर्गों में इन्हें हम वर्गीकृत करते हैं। जैसे कि प्राकृतिक बहुलक मैंने बताया, रेशम, ऊन, जो कि जंतुओं से प्राप्त होते हैं, ये भी एक प्रकार के प्राकृतिक या नेचुरल पॉलीमर्स हैं। इसके अलावा हम देखते हैं भोज्य पदार्थ में स्टार्च, सेल्यूलोज या प्रोटीन, तो ये भी एक प्रकार के प्राकृतिक बहुलक होते हैं जो कि छोटे अणुओं से मिलकर बने होते हैं, जैसे कि प्रोटीन एमिनो अम्लों के बहुलक होते हैं। इसी तरह से संश्लेषित बहुलक हैं। संश्लेषित बहुलक जो कि मनुष्य के द्वारा बनाए जाते हैं और इनका भी दैनिक जीवन में बहुत अधिक उपयोग होता है, जैसे कि पॉलीथीन हुआ, टेफ्लॉन, पीवीसी, पॉलीस्टाइरीन या पॉलीप्रोपिलीन। इनसे बनी वस्तुओं का उपयोग आज हम इतनी ज़्यादा कर रहे हैं कि इनका ये प्रदूषण के, पर्यावरणीय प्रदूषण के कारक हो गए हैं। तो आइए हम कुछ संश्लेषित बहुलकों या कृत्रिम बहुलकों के विषय में जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे पॉलीथीन के बारे में। पॉलीथीन जो कि इथिलीन का पॉलीमर होता है। इथिलीन के बहुत सारे अणु जब आपस में जुड़ जाते हैं तो हमें पॉलीमर प्राप्त होता है, जिसे हम पॉलीएथिलीन कहते हैं। अब जो पॉलीथीन बनाया जाता है या संश्लेषित किया जाता है, यह दो विधियों से किया जाता है और दोनों ही विधियों से प्राप्त होने वाले जो पॉलीएथिलीन हैं उनके गुण भी भिन्न-भिन्न होते हैं। इस तरह से हम पॉलीथीन को दो वर्ग में या दो भागों में बांट सकते हैं या दो प्रकारों में बांट सकते हैं। पहला होता है कम घनत्व वाला पॉलीथिलीन, जिसे हम लो डेंसिटी पॉलीएथिलीन कहते हैं, और दूसरा होता है उच्च घनत्व पॉलीथीन या जिसे हम हाई डेंसिटी पॉलीएथिलीन कहते हैं। तो पहले हम जानते हैं एलडीपीई यानी कि कम घनत्व वाले पॉलीथिलीन के विषय में। जब इथिलीन को काफ़ी उच्च दाब जो कि 1500 से लेकर 2000 तक होता है, तो 1500 से लेकर 2000 एटमॉस्फेरिक प्रेशर में तथा तापमान 350 से 510 केल्विन के बीच जब इन्हें गर्म किया जाता है। और यहाँ पर हम बता दें कि जो अभिक्रिया होती है उसकी शुरुआत करने के लिए पेरोक्साइड इनिशिएटर्स का उपयोग किया जाता है। तो जब ये इतने उच्च दाब में इनकी क्रिया होती है तो जो इथिलीन के अणु हैं आपस में जुड़कर पॉलीइथिलीन का निर्माण करते हैं और यहाँ पर जो पॉलीइथिलीन बनते हैं उन्हें हम कम घनत्व वाला पॉलीइथिलीन या लो डेंसिटी पॉलीइथिलीन कहते हैं। और ये जो इस प्रकार का जो पॉलीथीन था यानी कि लो डेंसिटी पॉलीथिलीन था, ये सबसे पहले पहला बनाया गया पॉलीथीन है जिसे 1933 में बनाया गया था और पॉलीथीन का यह जो ग्रेड है आज भी यहाँ पर उपयोग में लाया जाता है। इसके अलावा हम देखें कि जो लो डेंसिटी पॉलीथिलीन है इसका जो रिसाइकलिंग कोड होता है इसे फोर कोड दिया गया है, हालांकि लेकिन इसका ये वन एक बार उपयोग होने वाला पॉलीथिलीन है और इसीलिए इसका रिसाइकल नहीं होता है। यदि हम इसके गुणों की बात करें तो चूंकि ये उच्च दबाव के साथ बनाए जाते हैं और इसलिए इनकी जो संरचना होती है यह काफ़ी ज़्यादा शाखित होती है, यानी कि इनकी जो शाख जो श्रेणियां होती हैं या श्रृंखलाएं होती हैं वो बीच-बीच में शाखाओं में विभक्त होती हैं और इसकी वजह से इनके जो अणु हैं आपस में बहुत अधिक पास-पास नहीं होते हैं, यानी कि इनके बीच जो अंतर अणु बल होता है वो काफ़ी कम होता है और इसकी वजह से ये क्रिस्टलीकृत नहीं होते या इनका घनत्व काफ़ी कम पाया जाता है। और चूंकि इनका घनत्व कम होता है इसलिए लचीले होते हैं, लेकिन इनकी जो तनन क्षमता होती है वो काफ़ी कम होती है। इसके अलावा इसमें जो अधिक शाखाएं होने की वजह से ये कमज़ोर होते हैं, लचीले स्वभाव के, लचीली प्रकृति के होते हैं। यदि हम इनके उपयोग देखें तो जितने भी हम देखते हैं कि कैरी बैग हुए या कि जिप लॉक वाले पॉलीथीन्स हैं, उनका उपयोग हम करते हैं, वो इनसे ही बने हुए होते हैं। इसके अलावा जितनी भी नरम बॉटल्स होती है, जैसे स्क्वीज बॉटल है जिन्हें हम दबाते हैं, या फिर मोल्डेड बॉटल्स होती हैं जो प्रयोगशाला में उपयोग में लाई जाती हैं, इन सभी को बनाने के लिए या जो सॉफ्ट टॉयज़ होते हैं, खिलौने होते हैं, उनको बनाने के लिए इनका उपयोग किया जाता है। ये भी चूँकि विद्युत तथा रसायनों के ऊष्मा के कुचालक होते हैं, या कहें हम बहुत ही लो चालक होते हैं, इसकी वजह से इंसुलेटर्स बनाने के लिए इनका उपयोग होता है। जो केबल पाइप्स होते हैं, केबल तार होते हैं, उनकी कवरिंग बनाने के लिए इनका उपयोग किया जाता है।
इसके बाद हम देखते हैं उच्च घनत्व पॉलीथिलीन यानी कि एच डी पी ई के विषय में। तो यहाँ पर एच डी पी ई के लिए बनाने के लिए जो कंडीशन होती है वो होती है लगभग 330 से 343 केल्विन तापमान रखा जाता है, लेकिन यहाँ पर दबाव काफ़ी कम होता है। दबाव केवल 6 से 7 एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, लेकिन यहाँ पर एक विशेष प्रकार के उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है जिसे जिगलर नाटा उत्प्रेरक कहते हैं, क्योंकि इन्हीं वैज्ञानिक द्वय के द्वारा इसे बनाया गया था और यह इथिलीन के पॉलीमराइजेशन के लिए बहुत अधिक उपयोगी सिद्ध हुआ। जिगलर नाटा उत्प्रेरक की यदि हम बात करें तो ये दो पदार्थों का मिश्रण होता है, एक होता है ट्राई इथाइल एल्यूमिनियम और दूसरा होता है टिटेनियम टेट्राक्लोराइड। इनके मिश्रण को इसको हम कहते हैं जिगलर नाटा उत्प्रेरक। और इस तरह से यहाँ पर तो जिगलर नाटा उत्प्रेरक की उपस्थिति में करीब 330 से 343 केल्विन तापमान और 6 से 7 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पर जब इथिलीन का बहुलीकरण करते हैं तो हमें हाई डेंसिटी पॉलीइथिलीन प्राप्त होते हैं, उच्च घनत्व वाले पॉलीइथिलीन प्राप्त होते हैं। और जब हम इनके गुणों की बात करें तो इनकी जो संरचना होती है वह रेखीय होती है, यानी कि इनमें शाखाओं की कमी होती है और शाखाओं की कमी होने की वजह से इनके अणुओं के बीच अंतर अणुक आकर्षण बल ज़्यादा होता है, ये पास-पास होते हैं और इसकी वजह से इनका घनत्व अधिक होता है। और घनत्व अधिक होने की वजह से इनका यदि हम घनत्व की बात करें तो यह करीब 961 किलोग्राम पर क्यूब मीटर होता है। तो काफ़ी घनत्व होते हैं, इसीलिए काफ़ी हार्ड कठोर प्रकृति के होते हैं और इनका गलनांक भी काफ़ी अधिक होता है, करीब 131.8 डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग पाया जाता है। ये भी रासायनिक रूप से अक्रिय होते हैं और विद्युत के भी ये कुचालक होते हैं और इसीलिए जो इलेक्ट्रिक सामान होते हैं उनको बनाने के लिए, उनकी कवरिंग के लिए इनका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा जितने भी आपके घरों में डस्टबिन बनाने के लिए, बड़े-बड़े बास्केट बनाने के लिए इनका उपयोग हम करते हैं। इसके अलावा बहुत सारे खिलौने और तथा दूध की जो सुराहियाँ हो या फिर ईंधन रखने के लिए जो जेरिकेन्स होते हैं वो सब इसके द्वारा बनाए जाते हैं। बहुलक की कड़ी में अगला बहुलक है टेफ्लॉन, या जिसे हम कहते हैं टेट्राफ्लोरोइथिलीन। टेफ्लॉन आपने नॉन स्टिक बर्तनों का उपयोग भी किया होगा, आपने देखा भी होगा कि जो नॉन स्टिक बर्तन होते हैं जब हम उसमें खाना बनाते हैं तो कम तेल में बना सकते हैं और ये जो खाना है उसमें चिपकता भी नहीं है। कारण होता है कि ये जो बर्तन होते हैं उसमें काले रंग की आ, कुछ पेस्ट लगा होता है, ये कवर लगा होता है।
ये जो काले रंग का पॉलिश होती है वही टेफ्लॉन की पॉलिश होती है। और सबसे जो टेफ्लॉन का गुण यह है कि यह 330 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी यह मेल्ट नहीं होता है और यही वजह है कि टेफ्लॉन का उपयोग बर्तन की के ऊपर कोटिंग करने के लिए किया जाता है। इसे बनाने के लिए जो हम एकलक यूज करते हैं वह होता है टेट्राफ्लोरोइथिलीन और इसकी वजह से जब बहुलक बनता है टेफ्लॉन उसे हम कहते हैं पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन। यहाँ पर जो टेट्राफ्लोरोइथिलीन, ये जब हम इथिलीन अणु के चारों हाइड्रोजन परमाणु को चार फ्लोरीन परमाणु के द्वारा प्रतिस्थापित कर देते हैं तो हमें प्राप्त होता है टेट्राफ्लोरोइथिलीन। और इसके बहुत सारे अणुओं को, क्योंकि हम जब मोनोमर्स लेते हैं उनकी संख्या बहुत अधिक लेते हैं और इसीलिए इसके सामने हम हमेशा स्मॉल एन लिखते हैं जो उसकी संख्या को दर्शाता है। उसके बाद जब इनकी क्रिया उत्प्रेरक की उपस्थिति में उच्च ताप पर कराई जाती है, जब इनका पॉलीमराइजेशन होता है, बहुलीकरण होता है, तो उसके फलस्वरूप हमें पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन प्राप्त होते हैं जिसे टेफ्लॉन कहा जाता है। यदि हम इसके उपयोग को देखें तो जो काफ़ी ये विद्युत रोधी होते हैं और रसायन के प्रति भी ये काफ़ी रोधी किस्म के होते हैं, यानी कि सामान्य तौर पर जो उच्च अम्ल होते हैं जैसे सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, इनका भी इनका असर नहीं होता है, इनके साथ ये क्रिया नहीं करते हैं और इसीलिए ऐसे जो उच्च वसी अम्ल, स्ट्रॉन्ग अम्ल होते हैं, जो सांद्र अम्ल होते हैं, उनके प्रवाह के लिए जो पाइपें बनाई जाती हैं या उनके कंटेनर्स बनाए जाते हैं वो टेफ्लॉन के ही बनाए जाते हैं। आजकल बहुत सारे जो गैस्केट बनाए जाते हैं उनको बनाने के लिए भी टेफ्लॉन का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर हम एक बात और बताना चाहेंगे कि जो नॉनस्टिक बर्तन होते हैं, जैसे कि मैंने बताया टेफ्लॉन का गलनांक काफ़ी उच्च है, यह 330 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तक भी पिघलता नहीं है। लेकिन यदि तापमान, खाना बनाते समय बर्तन का तापमान इससे अधिक चला जाए तो फिर यह पिघल जाता है और इसके विघटन से विभिन्न प्रकार के हानिकारक पदार्थ बनते हैं जो कि हमारे लिए काफ़ी नुकसानदेह हो सकते हैं। इसीलिए जब भी हम नॉनस्टिक बर्तन में खाना बनाएं तो हमें धीमी आंच में बनाना चाहिए। धीमी आंच में धीरे-धीरे उसमें खाना बनेगा जिससे कि तापमान, जो बर्तन का तापमान है वो 330 से ऊपर न जाने पाए और इसलिए जो टेफ्लॉन पिघलेगा नहीं, विघटित नहीं होगा और हमारा खाना सुरक्षित रहेगा। तो इसलिए जब भी हम नॉनस्टिक बर्तन में खाना बनाएं तो हमें तापमान को जो स्लो में रखकर बनाना चाहिए। इसके बाद एक और महत्वपूर्ण बहुलक के विषय में जानेंगे, उसे हम कहते हैं पॉलीविनाइल क्लोराइड या जिसे हम शॉर्ट में कहते हैं पीवीसी। आपने देखा होगा जो भी आप रेनकोट उपयोग करते हैं या टेबल को ढकने के लिए बड़े-बड़े कवर यूज़ करते हैं, या फिर आपने देखा होगा कि जो आपके खिलौने होते हैं या जो गाड़ियों के, साइकिलों के मडगार्ड बने होते हैं, ये सभी पीवीसी के ही बने होते हैं। और सबसे ज़्यादा उपयोग जितनी भी जो केबल या विद्युत की जो पाइपें होती हैं या फिर जो इरिगेशन के लिए जो मोटी पाइपें उपयोग में लाई जाती हैं, वो सभी पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड से ही निर्मित होती हैं। तो इसलिए ये जो बहुलक है हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी है और इसको बनाने के लिए हम विनाइल क्लोराइड का उपयोग करते हैं। विनाइल क्लोराइड में जब हम इथिलीन के अणु में से एक हाइड्रोजन को एक क्लोरीन परमाणु के द्वारा प्रतिस्थापित कर देते हैं तो ये जो संरचना हमें प्राप्त होती है उससे हम कहते हैं वाइनल क्लोराइड। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो यहाँ पर क्रियात्मक समूह यानी कि क्लोराइड है और वह एक बंध के अंतर से द्विबंध और क्लोराइड समूह के बीच एक बंध का अंतर होता है। यहाँ पर इस प्रकार की जो संरचना तैयार होती है उसे हम वाइनल कहते हैं। तो इस प्रकार वाइनल क्लोराइड यहाँ पर मोनोमर के रूप में उपयोग किया जाता है और जब इसका बहुलीकरण हम उत्प्रेरक की उपस्थिति में करते हैं तो ये हमें जो बहुलक प्राप्त होता है उसे हम कहते हैं पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी। और यह भी विद्युत तथा ऊष्मा रोधी होते हैं तथा रसायनों के प्रति भी ये रोधी होते हैं और इसीलिए इनका उपयोग बहुत सारे रसायनों या को रखने के लिए या जो विद्युत उपकरण हैं उनको बनाने के लिए इनका उपयोग किया जाता है। ये हमने देखा कि ये सभी बहुलक क्योंकि ड्यूरेबल होते हैं, मजबूत होते हैं, इन्हें एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाना आसान होता है और साथ ही साथ ये विद्युत ऊष्मा के रसायनों के प्रति कुचालक होते हैं, इसलिए इनसे बनी वस्तुओं का उपयोग हम बहुत अधिक करते हैं। लेकिन इनके बहुत अधिक उपयोग से हम जानते हैं कि पर्यावरण बुरी तरह से प्रभावित हो रहा है क्योंकि ये पदार्थ जल्दी विघटित नहीं होते हैं और इसीलिए ये पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनते हैं। हम सभी जानते हैं कि जो पहले के समय में जब जनसंख्या कम हुआ करती थी, हम प्रायः पेड़ों या जंतुओं से प्राप्त होने वाले जो प्राकृतिक पदार्थ हैं उनका उपयोग करते थे। हम कागज़ की थैलियों का उपयोग करते थे, जो कॉटन जूट के बने पदार्थों का उपयोग करते थे और इन पदार्थों का चूँकि आसानी से विघटन हो जाता था इसलिए हमारे पर्यावरण को नुकसान नहीं होता था। लेकिन एक समस्या थी, क्योंकि ये सभी पदार्थ प्राकृतिक पेड़ पौधों से तैयार होते थे, इसलिए इन्हें बनाने के लिए हमें पेड़ काटने पड़ते थे और धीरे-धीरे पेड़ों की संख्या कम होने लगी, जिसकी वजह से पर्यावरणीय प्रदूषण की समस्या, कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता होने की समस्या आने लगी। इसकी वजह से हमें पॉलीथीन जैसे पदार्थों या बहुलकों का सहारा लेना पड़ा।
जैसे कि हमने जाना कि इनके गुण बहुत अच्छे होते हैं, ये काफ़ी हल्के होते हैं, सस्ते होते हैं, मजबूत होते हैं, लंबे समय तक टिकाऊ होते हैं और रसायनों के प्रति रोधी होते हैं। इस वजह से इनका उपयोग दिनों दिन बढ़ता चला गया और अब हम जानते हैं कि ये आज हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ही घातक हो रहे हैं। हम जानते हैं कि पर्यावरण में क्योंकि इनका विघटन नहीं होता है, इसलिए ये बहुत अधिक मात्रा में प्रदूषण के कारक होते हैं। हमारे जो जंतु हैं इन्हें खाकर इनकी मृत्यु हो जाती है। यदि इन्हें जलाकर नष्ट किया जाए तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैसें उत्पन्न करते हैं जो कि हमारे जल, वायु तथा धरती सभी के लिए नुकसानदेह होते हैं। तो समस्या का समाधान तभी हो सकता है जब हम इनका उपयोग कम से कम करें और इसके लिए हमें फोर आर का सहारा लेना होगा। सबसे पहले तो हमें रिफ्यूज़ यानी कि इनके उपयोग को मना करना होगा। इसके लिए हम थैले की जगह पर, पॉलीथीन की थैलियों की जगह पर हमें जूट या कपड़े की बनी हुई थैलियों का उपयोग करना होगा। हमें जब भी घर से बाहर निकलना हो हमारे बैग में एक कपड़े का थैला होना चाहिए, जिससे हम इसके उनके उपयोग को कम कर सकते हैं। इसके अलावा हम इनके उपयोग को रिड्यूस भी कर सकते हैं और कम से कम इनका उपयोग जहाँ पर अति आवश्यक है वहाँ पर उपयोग तो करना ही है, लेकिन उसका उपयोग हम कम से कम करें। इसके अलावा हम इन्हें इनका रीयूज़ कर सकते हैं। जैसे बहुत सारे कंटेनर्स होते हैं जो जल्दी से नष्ट नहीं होते हैं, तो उन कंटेनर तेल के हैं, दूध के कंटेनर जब ये खाली हो जाते हैं तो उनका उपयोग हम पौधे लगाने के लिए कर सकते हैं। जैसे जो बॉटल्स होती हैं उनका उपयोग हम क्यारियाँ बनाने के लिए कर सकते हैं। इस तरह से दूसरी चीज़ें बनाकर हम इनका उपयोग रीयूज़ करके हम इनके प्रदूषण को कम कर सकते हैं। इसके अलावा चौथी चीज़ होती है रिसाइकिल। जो भी पॉलीथीन रिसाइकल हो सकते हैं उनका रिसाइकल करके हम दूसरे उपयोगी पदार्थ बना सकते हैं ताकि नए पदार्थ नए इनका बनाना ना पड़े और पर्यावरण का प्रदूषण कम हो। तो इस तरह से हमारा कर्तव्य है कि यदि ये बाहुलक हमारे लिए उपयोगी हैं तो हमें इनका उपयोग इस तरह से करना है कि पर्यावरण का प्रदूषण ना होने पाए।